प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मरहला दो, प्लानिंग। इससे पहले हमने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट साइकिल और प्रोजेक्ट को वाज़ेह करने का तरीका सीखा। अब हम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए प्लानिंग के तरीक़ेकार के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि मैं अपने प्रोजेक्ट का मंसूबा कैसे बनाऊं? आइए प्लानिंग के बारे में मजीद मालूमात हासिल करते हैं। हमने प्रोजेक्ट को वाज़ेह करने के पहले मरहले के बारे में सीखा है। आइए अब प्लानिंग के तरीक़ेकार के छोटे मराहिल को समझते हैं। प्लानिंग के तरीक़ेकार के पहले मरहले में इन तमाम उमूर की फहरिस्त तैयार करते हैं जिन्हें हमें अपने प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए करना होगा। ये फहरिस्त हमें इस सवाल का जवाब देने में मदद करेगी कि मेरे प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए मुझे क्या करना होगा। मिसाल के तौर पर अपने घर की तामीर करते वक्त आपके उमूर की फहरिस्त में घर बनाने के लिए तमाम ज़रूरी उमूर शामिल होंगे, जैसे सीमेंट, ईंट वगैरह, कच्चे माल की खरीदारी, घर की बुनियाद बनाना, इसे पेंट करना, फर्नीचर सेटअप करना वगैरह। तरीक़ेकार के दूसरे मरहले में हम ये तय करते हैं कि उमूर को किस तरतीब में मुकम्मल किया जाए। ये मरहला हमें इस सवाल का जवाब देता है कि इन उमूर को किस तरतीब में मुकम्मल करना होगा। मिसाल के तौर पर घर की तामीर करते वक्त अगर आपने पहले सीमेंट और ईंट नहीं खरीदी है तो आप घर की बुनियाद नहीं रख सकते। इसलिए उमूर को मुकम्मल करने के लिए तरतीब तयन करना अहम होता है। तीसरे मरहले में आप इस सवाल का जवाब देते हैं कि किस तरह के उमूर को मुकम्मल करने की ज़रूरत है। फिर इसके मुताबिक मुंतखब शुदा उमूर को तीन ज़ुमरों में तकसीम करना होगा। उमूर के तीन ज़ुमरे हैं। खुद मुख्तार काम, यानी काम जिसको मुकम्मल करने के लिए दीगर उमूर पर मुनहसर नहीं होना होगा। दूसरा, ऐसे उमूर जिनको दूसरे उमूर के साथ एक ही वक्त में मुकम्मल किया जा सकता है। तीसरा, ऐसे उमूर जिसको मुकम्मल करने से पहले दीगर उमूर को मुकम्मल करने की ज़रूरत होती है। मिसाल के तौर पर घर की तामीर के वक्त खुद मुख्तार काम यानी ज़ुमरे एक के उमूर इसकी मिसालें हैं। कच्चे माल की ख़रीदारी यकसा होने वाले उमूर यानी ज़ुमरे दो के कामों की मिसाल है। घर की बुनियाद रखने के साथ साथ तहफ़्फ़ुज़ के लिए दीवार की तामीर करना और घर को पेंट करना ये उमूर की मिसालें हैं जिसको कई दीगर उमूर जैसे ईंट लगाना, वायरिंग वगैरह इन उमूर को मुकम्मल करने से पहले नहीं किया जा सकता, यानी ज़ुमरे तीन के उमूर।
चौथे मरहले में इस सवाल का जवाब मिलता है कि इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए कौन से मवाद और वसाइल दरकार होंगे। वसाइल की दो अहम किस्में हैं। पहला, मादी वसाइल, जैसे ईंट और सीमेंट जो घर की तामीर के लिए ज़रूरी है। और दूसरा, इंसानी वसाइल, जैसे आर्किटेक्ट्स, इलेक्ट्रिशियन और मिस्त्री, जिनकी महारत प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर, घर की तामीर करते वक्त आपको माहिर पेशावर अफराद से राब्ता करना होगा, जैसे मिस्त्री, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन वगैरह। आपको इस बात का भी इल्म होना चाहिए कि आपको किन तामीराती अशिया की ज़रूरत होगी, जैसे कि पेंट, पाइप, ईंट, सीमेंट, वायरिंग वगैरह। प्लानिंग तरीक़ेकार के पांचवें मरहले में आप इन सवालात के जवाबात देंगे, जैसे कि इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए कितना वक्त और कितनी कीमत दरकार होगी। इस मरहले में आप तमाम मादी और इंसानी वसाइल का मुहासिबा करेंगे और अपने प्रोजेक्ट के लिए एक बजट तैयार करेंगे। मिसाल के तौर पर अपने घर की तामीर करते वक्त इस ज़ुमरे में आप मुहासिबा कुछ इस तरह करेंगे। एक, कच्चे माल की कीमत कितनी होगी? प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन जैसे माहिर पेशावर अफराद को कितनी रकम अदा करनी होगी? प्लानिंग तरीक़ेकार के छठवें मरहले में एक टाइमलाइन बनाते हैं, जो आपको इस सवाल का जवाब देने में मदद होगी कि इस प्रोजेक्ट का हर एक काम कब मुकम्मल होगा। टाइमलाइन बनाने के लिए आपको ये तय करना होगा कि हर एक काम की इब्तिदा और इख्तिताम कब की जाएगी। फिर इसके मुताबिक उन उमूर को मुकम्मल करने के लिए आपके टीम मेंबरान के लिए डेडलाइन तय की जाएगी। टाइमलाइन बनाने के कई मुख्तलिफ तरीके हैं। यहाँ दो तरीके बताए गए हैं। पहला, अगर ये तय नहीं है कि हर एक काम के लिए कितना वक्त लगेगा तो आप हफ्तावरी टाइमलाइन बना सकते हैं, जिसमें आप इन तमाम उमूर की फहरिस्त बनाते हैं जो उस हफ्ते में मुकम्मल किए जाएंगे। और दूसरा, अगर आपको मालूम हो कि एक काम को मुकम्मल करने में कितना वक्त लगेगा, तो आप पहले मरहले में बनाए गए उमूर की फहरिस्त में हर एक काम की इब्तिदाई तारीख और इख्तितामी तारीख लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर हम घर की तामीर के लिए एक टाइमलाइन बना रहे हैं तो हमारा पहला काम सभी दरकार अशिया को ख़रीदना होगा। फिर हम घर की तामीर कर सकते हैं और फिर दीगर उमूर हो सकते हैं, जैसे वायरिंग, पाइपिंग और पेंटिंग। प्लानिंग तरीक़ेकार के आखिरी मरहले में आपको खुद से पूछना है कि इस प्रोजेक्ट के दौरान कौन सी गलतियां हो सकती हैं। चैलेंजेस के बारे में पहले से ही अंदाज़ा लगाने से हम बैकअप मंसूबा बना पाते हैं। इससे हमें किसी भी मसले को हल करने और उसका हल तलाश करने में मदद मिलती है।
मिसाल के तौर पर, अगर आप बारिश के मौसम में अपने घर की तामीर कर रहे हैं तो मौसम की वजह से तमाम उमूर को मुकम्मल करने में और घर की तामीर में ताखीर हो सकती है। अगर आपने पहले से इसके बारे में सोचा है तो आप ताखीर का हल पहले से ही सोच कर रखेंगे। आइए प्लानिंग तरीक़ेकार के तमाम सात मराहिल को एक साथ देखते हैं। जब आप तमाम मराहिल को मुकम्मल कर लेंगे, तब आप अपने प्रोजेक्ट को रूब अमल लाने के लिए तैयार हो जाएंगे। अब तक हमने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के दो मराहिल के बारे में मालूमात हासिल की है। वजाहत और प्लानिंग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट साइकिल को मुकम्मल करने के लिए अगला वीडियो देखें।